श्री सद्गुरु चरण कमले ब्योव नवह उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधित्यनाज जी केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे साथी महंद्रनाथ पांडे जी उत्रपदेश सरकार के मंत्री भाई अनिल जी सद्गुरु आचारिय पुझ्य श्री स्वतंत्र देव जी महराच पुझ्य श्री विज्ञान देव जी महराच अन्य महनुभाव देश भर से पधारे सभी स्रद्धालूगन और मेरे परिवार जनों काशी प्रवास का आज मेरा ये दूसरा दिवस है हमेशा की तरह काशी में बीता हरक्षान अपने आप में अद्भूत होता है अद्भूत अनुभूतियों से भरा होता है आप को याद होगा दो वर्ष पहले इसी तरह हम अखिल भारतिय विहंगम योग संस्तान के वार्षिकोट्सों में एकत्र हुए थे एक बार फिर मुझे विहंगम योग संसमाय के शताब्दी समारों के एक्तियासिक कारकम में आने का आउसर मिला है विहंगम योग साधना की यह यात्रा सो वर्षों की अपनी अविश्मर्णिय यात्रा पूरी की है महर्थी सदाफल देवजी ने पिछली सदी में ग्यान और योग की दिव्य जोती प्रजवलित की थी इन सो वर्षों की यात्रा में इस दिव्य जोती ने देश दुनिया के लाखो करोड़ों लोगों के जीवन को परिवर्थित किया है इस पुन्य अवसर पर यहां पतीस हजार कुंडिय स्वर्वेद ज्ञान महायग्य का आयोजन भी हो रहा है मुझे खुशी है मुझे विश्वास है इस महायग्य की हर एक आहूती से विक्षीद भारत का संकल्प और ससक्त होगा मैं इस अवसर पर महर्ची सदाफल देवजी को सद्धा पुर्वग नमन करते हुए उनके प्रती मेरे रदैश्ट भावों को पूर्ण सद्धा गे साथ चमर्पित करता हूँ मैं उनकी गुर्म परंपरा को अनवरत आगे बढ़ाने वाले सभी संतों को भी प्रणाम करता हूँ मेरे परिवार जनों आप संतों के सानिध्य में काशी के लोगों ने मिलकर विकास और निर्मान के कितने ही नए किर्तिमान गड़े हैं सरकार समाज और संतगण सब साथ मिलकर काशी के काया कलप के लिए कार्य कर रहे हैं आज स्वर्वेद मंदिर बनकर तयार होना इसी इस्वरिय प्रेर्णा का उधारन है यह महा मंदिर महर्ची सदाफल देवजी की सिक्षाओं का उनके उपदेशों का पती है इस मंदिर की विद्व्यता जितना आकर्षित करती है इसकी भव्यता हमें उतना ही अचंपीद भी करती है इसलिए मंदिर का भ्रमन करते हुए मैं खुद भी मंत्र मुग्द हो गया था स्वर्वेद मंदिर भारत के सामाजिक और आध्यात्मिक सामर्थ का एक आधुनिक प्रतीक है मैं देख रहा था इसकी दिवारों पर स्वर्वेद को बड़ी सुन्दरता के साथ अंकित भी किया गया है वेद, उपनिशद, रामायन, गीता और महाभारत आधिक गरंथों के दिव्य संदेश भी इसमें चित्रों के जरिये उकेरे गए हैं इसलिए ये मंदीर एक तरह से अध्यात्म, इतिहास और संस्कृति का जीवन्त उधारन है यहां हजारों साधक एक साथ विहंगम योग की साधना कर सकते हैं इसलिए ये महामंदीर एक योग तिर्थ भी है और साथ साथ ये जिनान तिर्थ भी है मैं इस अध्भूत आध्यात्मिक निर्माण के लिए सर्वेद महामंदीर ट्रस्ट को और लाखो लाखो अन्युयाईयों को बधाई देता हूं विशेश रुप से मैं पुझ्य स्वामी जी स्वतंत्र देव जी और पुझ्य स्री विज्ञान देव जी का विशेश रुप से अभिनद्धन करता हूं जिनोनिस अनिष्ठान को पूरा किया हूं मेरे परिवार्जनों भारत एक ऐसा राष्ट है जो सदियों तक विश्व के लिए आर्थिक सम्रुद्धी और भावतिक विकास का उधारन रहा है हमने प्रगती के प्रतिबान गढ़े हैं सम्रुद्धी के सोपान तय किये हैं भारत ने कभी भावतिक उन्नती को भावग्वलिक विस्तार और सोचन का माध्यम नहीं बनने दिया भावतिक प्रगती के लिए भी हमने आध्यात्मीक और मानविय प्रतिकों की रचना की हमने कांसी जैसे जीवणत सांस्कृति केंद्रों का अथिरवाद लिया हमने कोर्णार्क जैसे मंदिर बनाए हमने सारणार्थ और गया में कुरिणरादाईश्तुपों का निर्मान किया हमारी हान नालंदा और तक्षव शिला जैसे विश्व विद्यालों की स्थापना की गई इसलिए भारत की इन आध्यात्मिक समुरचनाओं के इर्दगिर्द ही हमारी शिल्प और कलाने अकल्पनिय उचाईयों को छुवा यहां से ज्ञान और अनुसंदान के नए मार खुले उद्यमों और उद्योगों से जुड़ी असेम संभावनाओं का जन्व हुआ आस्ता के साथ साथ योग जैसे विज्ञान फले फुले और यही से पुरे विश्व के लिए मानविय मुल्यों की अविरल धाराए भी बही भाई और बहनों गुलामी के कालखन में जिनत्याचारियों ने भारत को कमजोर करने का प्रयास की उन्होंने सबसे पहले हमारे प्रतिकों को ही निशाना बनाया था आज हादी के बाद इन सांस्कृतिक प्रतिकों का उनर निर्मान आवश्यक था अगर हम अपने सांस्कृतिक पहचान को सम्मान देते तो देश के भीतर एक यूरता और आत्म सम्मान का भाव मजबूत होता लेकिन दुर्भाग्य से ऐसा हुआ नहीं आज हादी के बाद सोम्मान मंदिर के पुनर निर्मान तक का विरोद किया गया था और यह सोच दसकों तक देश पर हावी रही इसका नतीजह यह हुआ कि देश हीन भावना के गर्त में चला गया अपनी विरासत पर गर्व करना भूल गया लेकिन भाई और भेनों आज हादी के साथ दसक बाद आज समय का चक्र एक बार फिर घुमा है देश हर लाल किले से गुलामी की मानसिक्ता से मुक्ती और अपनी विरासत पर गर्व की गोशना कर रहा है जो काम सोमनात से सुरूआ था वह एक अभियान बन गया है आज काशी में विश्वनात धाम की भव्यता भारत के अभिनाशी वैववव की गाथा गा रही आज महा काल महा लोग हमारी अमरता का प्रमार दे रहा है आज के दारना धाम भी विकास की नई उचाईयों को छू रहा है बुद्ध सरकीर का विकास करके बारत एक बार फिर दुनिया को बुद्ध की तपो भूमी पर आमंत्रिक कर रहा है देश में राम सरकीर के विकास के लिए भी तेजी से काम हो रहा और अगले कुछ सप्ता में अयोध्या में राम मंदिर का निर्मान भी पूरा होने जा रहा साथियों हम समग्र विकास की और कदम तभी बढ़ा पाते हैं जब देश अपनी सामाजी सच्चाईयों और सांस्कृतिक पहचान का समावेश करता है इसलिए आज हमारे तिर्थों का विकास भी हो रहा है और भारत आधुनित इंफ्रास्ट्रक्चर में नए रिकॉर्ड भी बना रहा है आध देश में विकास की रप्तार क्या है इसकी जलग आपको अकेला बनारत ही दिखा देता है काशी विश्वना धाम यह परिसर का नर्मान हुए पिछले सब्ता ही दो साल पूरे हुए है इसके बाद से बनारत में रोजगार और व्यापार कारोबार एक नई तेजी पकड़ चुका है पहले एरपोर्ट पर पहुंचते ही चिंता होने लगती थी कि सहर तक कैसे पहुचेंगे तूटी सड़के हर और अविवस्ता यही बनारत की पहचान थी लेकिन अब बनारत का मतलब है विकास अब बनारत का मतलब है आस्ता के साथ आधुनिक स्विधाएं अब बनारत का मतलब है स्वच्छता और बढ़लाओ बनारत आज विकास के अध्वितिय पत्प्र अग्रेसर है वारानसी में कनेक्टिविटी बढ़ाने के लिए पिछले लगबंग नौ सालों में अइतिहासिक कार्य हुए है वारानसी से सभी शहरों को जोडने वाली सडके या तो चार लेन की हो गई है या पिछे लेन की बना दी गई है पूरी तरह नई रिंग रोड भी बनाई गई है वारा नसी में नई सडकों का जाल बिछाये जा रहा है पुराने के साथ ही नए खेत्रों को भी विक्सित किया जा रहा है बनारस में रेलवे स्टेशनों का विकास हो बनारसे नई नई ट्रेनों की शुरुआत हो डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर का काम हो एरपोर्ट पर सुवीधाओं का विस्तार हो गंगा जी पर घंटों का पुनाद निर्माण हो गंगा में कुछ चलाना हो, मनारस में आधुनिक अस्पतालों का निर्माण हो, नई और आधुनिक डेरी की स्थापना हो, गंगा किनारे किसानों को प्राकुर्धी खेती के लिए मदद हो, हमारी सरकार यहां के विकास में कोई कोड़ कसर बाकी नहीं छोड़ रही है मानारस के युवाओं के कौशल विकास के लिए यहां ट्रेडिंग समस्तान भी खोले गए है साउसद रोजगार मेले के माध्यम से भी हजारों युवाओं को रोजगार मिला आए भाई और भेनों इस आधुनिक विकास का जिक्र मेहां इसलिए कर रहा हूं क्योंकि हमारी आध्यात्मिक यात्राओं में सबसे बड़ी परेशानी इंफ्रास्रेक्टर के अभाव की भी होती है जैसे कि बनारसाने वाले आत्री सहर से बार मने इस स्वर्मेंदिर में जरूर जाना चाहेंगे लेकिन अगर उनके लिए आज जैसी सड़के न होती तो चाहकर भी अपनी इच्छा पूरी नहीं कर सकते हैं लेकिन अब स्वर्वेद मंदिर बनारसाने वाले सद्दालों के लिए एक प्रमुक्सान बनकर उबरेगा इससे आसपास के सभी गावों में व्याहुसाय और रोजगार के अउसर बनेंगे लोगों की उन्नतिक रास्ते खोलेंगे मेरे परिवार जनों विहंगम योग संस्तान जीतने हमारे आत्मिक कल्यान के लिए समर्पिद है उतना ही समाज की सेवा के लिए भी संक्रिय रहा यही सदाफल देव जी जैसे महर्ची की परंपरा भी है सदाफल देव जी योग निष्ट संत होने के साथ ही आजादी के लड़ाई लड़ने वाले स्वतंतरता संग्राम से नानी भी थे आज आजादी के अमरितकाल में उनके संकल्पों को आगे बढ़ाना उनके हर एक अनिवाई का दाईत्व है मैं पिछली बार जब आपके बीच आया था तो मैंने देश की कुछ अपेक्षाएं भी आपके सामने रखी थी आज एक बार फीर मैं आपके सामने नव संकल्प रख रहा हूं नव आग्रह रख रहा हूं और अभी मुझे विज्यान देव जी ने याद भी करवाया कि मैंने पिछली बार क्या कहा था मेरा पहला अग्रह है पानी की बुंद बुंद बचाईए और जल सवरक्षन के लिए जादा से जादा लोगों को जागरूप करिए दूसरा गाउं गाउं जाकर लोगों को डिजिटल लेन देन के परती जागरूत करिए ओनलाइन पेमेंट सिखाईए तीसरा अपने गाउं अपने महले अपने शहर को स्वच्छता में नंबर वन बनाने के लिए काम करिए चौथा जितना हो सके आप लोकल को स्थानीय प्रोडेक्ट को प्रमोक किए Made in India प्रडेक्ट का इस्तमाल करिए पाचवा जितना हो पहले अपने देश को देखिए अपने देश में घुमिए और अगर दूसरे देश जाना हो तो जब तक पुरा देश नहीं देख लेते विदेशों में जाने का मन नहीं करना चाहिए और मैं आधकल तो ये बड़े-बड़े धन्ना सेठों को भी कहता रहता हूं कि विदेशों में जाकर के शादी को कर रहे हो भई तो मैंने कहाँ वेडिन इंडिया हिंडिया हिंडिया में शाइदी करो मैं छट्थी बात कहता हूं प्राकृति खेती के प्रती किसानों को जादा से जादा जागरूत करते रही कि मैंने यह आगर पिछली बार भी आपसे किया था फिरी से दोहरा रहा हूं यह धर्ती मा को बचाने के लिए बहुत जरूरी अभ्यान है मेरा सात्वा आगर है मिलेट्स को श्री अन्न को अपने रोज मर्रा के खाने के जीवन में शामिल करिए इसका खुब प्रतार पसार करें यह सुपर फूर्ड है मेरा आटवा आगर है फिट्नेस फिट्नेस योग हो स्पोर्स हो उसे भी अपने जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाईए और नवा आगर है कम से कम एक गरीब परिवार का संबल बनिये उसकी मदद करिए यह भारत में गरीबी दूर करने के लिए जरूरी है आज कल आप देख रहे हैं विक्सित भारत संकल को यात्रा चल रही है मैं कल शाम को इससे जुड़े कारकम में शामिल हुआ हूँ अभी कुछ देर बाद यहां से मैं फिर विक्सित भारत संकल यात्रा में शामिल होने जा रहा हूँ इस यात्रा के प्रती जागरुता फ्यलाने का दाईत्व आप सभी का भी है हर धन्म गुरु का भी है मैं चाहूंगा कि ये सभी हमारे व्यक्तिकत संकल भी बनने चाहिए गाउं विश्वस्य मातरह का जो आदर्श वाक्य है ये हमारे लिए आस्ता के साथ साथ व्यहवार का भी हिस्सा बनेगा तो भारत और तेजी से विक्षित होगा इसी भाव के साथ मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं और पुझे संतों ने मुझे जोस्मान सम्मान दिया मैं उनका भी रुदय से धन्यवाद करता हूं मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की धन्यवाद